Hello everyone, welcome to my YouTube channel let's study with Vandana Agarwal. साथियों, आओ बनाएं शिक्षण योजना के अंतर्गत आज मैं लेकर आई हूँ हमारा परिवेश कक्षा तीन के लिए शिक्षण योजना, जिसका टॉपिक है हमारा भोजन। वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक अवश्य करें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक साथियों के साथ इसे शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरे अन्य आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाएं। तो इसी प्रकार की अन्य वीडियोस पाने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो आइए आज की शिक्षण योजना स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है हमारा भोजन, यानी कि जो टॉपिक है वो है हमारा भोजन और ये कक्षा तीन के लिए है। तो देखिए साथियों, सबसे पहले हम दिनांक, कक्षा और हमारा परिवेश यानी कि जो हमारा सब्जेक्ट है और समय इसमें लिख लेंगे। तो ये जो शिक्षण योजना है ये पढ़ाई जाएगी तीन पीरियड्स में। तो आप इसमें तीन पीरियड, कालांश में थ्री पीरियड्स भी लिख सकते हो और उनका टोटल समय भी लिख सकते हो कि ये वन ट्वेंटी मिनट्स का है, यानी कि हम चालीस चालीस मिनट के तीन पीरियड में इसको कंप्लीट करेंगे। लर्निंग आउटकम जो है वो है बच्चे भोज्य पदार्थ की परिभाषा अर्थात भोजन क्या है इसको समझते हैं। बच्चे भोज्य पदार्थ के प्रकारों से परिचित होते हैं। बच्चे जीभ व दांतों की उपयोगिता से परिचित होते हैं और बच्चे विभिन्न भोज्य पदार्थों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। उसके बाद जो हमारा प्रकरण है वो है हमारा भोजन। सहायक सामग्री में हम फल और सब्जियों को दर्शाता चार्ट, विभिन्न प्रकार की दालों को छोटी पिन्नी में रखकर बनाया गया वास्तविक टीएलएम, यानी कि हम छोटी-छोटी पिन्नियों में दालों को रखकर उनसे भी दाल, राजमा, चने, मतलब भोजन के जो पदा जो प्रकार हैं उनको हम अलग-अलग तरीके की चीज़ों को भी छोटी-छोटी पिन्नियों में रख के टीएलएम तैयार कर सकते हैं। कुछ सूखे मेवे रख सकते हैं हम और एमडी, एमडीएम में यानी उस दिन के मिड डे मील में जो भी भोजन बना होगा उसको भी हम एज ए टीएलएम दिखा सकते हैं। तो सीखने सिखाने की प्रक्रिया में शिक्षण के प्रारंभ में शिक्षिका बहुत ही हल्के फुल्के माहौल में बच्चों से बातचीत करती है और उनसे उनके प्रिय खाने की चीज़ों के बारे में पूछती है। मतलब बच्चों को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि पता नहीं आज क्या पढ़ाया जा रहा है या उनको बोझिल सा ना लगे। हम उनको हल्के फुल्के वातावरण में बातचीत करेंगे और उनसे खाने पीने की चीज़ों की शुरुआत करेंगे। तो ये पाँच मिनट में हम इसको वार्तालाप के प्रकार से इसको आ, मतलब समझाएंगे। तो हम पूछ सकते हैं, अच्छा बच्चों आज एमडीएम में क्या बनेगा? तो क्योंकि एमडीएम में बच्चों को पता होता है कि पूरे हफ्ते के दौरान कौन से दिन क्या क्या चीज़ें बनती हैं, तो हम वहीं से टॉपिक को स्टार्ट कर सकते हैं। अगर भूख लगने पर बहुत देर तक खाने पीने को कुछ ना मिले तो आपको कैसा लगता है? तो इस बारे में भी बच्चे अपने अपने विचार आपके साथ शेयर करेंगे।
फिर हम शिक्षण के दौरान क्या करेंगे? बच्चों, भूख लगने पर हम कुछ ना कुछ खाते पीते हैं। हम जो खाते पीते हैं उसे ही भोज्य पदार्थ अर्थात भोजन कहते हैं। तो हम बच्चों को ये बताएंगे। उसके बाद भोजन से हमें कार्य करने की शक्ति मिलती है, हमारे शरीर की वृद्धि होती है अर्थात विकास होता है, और जो भोजन है वो हमें बीमारियों से भी बचाता है। तो इन्हीं गुणों के आधार पर भोज्य पदार्थों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। सबसे पहले नंबर पे ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ। यहाँ पर हमने जो टीएलएम बनाया है अलग-अलग चीज़ों का कि ऊर्जा किससे मिलती है उनको हम अलग दिखा देंगे, वृद्धि करने वाले अलग और रोगों से बचाने वाले अलग। यहाँ पर हम उन चार्ट को प्रस्तुत कर देंगे। ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ यानी जो हमारे शरीर को काम करने की ऊर्जा देते हैं, जैसे गेहूं, चावल, चीनी, तेल, घी, गुड़। अब वृद्धि करने वाले, तो वृद्धि करने वालों में हमारे में कौन-कौन से भोज्य पदार्थ आ जाते हैं? ऐसे पदार्थ जो हमारे शरीर का विकास करते हैं, जैसे दालें, दूध, अंडा, मांस, मछली। रोगों से बचाव करने वाले, तो जो हमारे शरीर को रोगों से बचाते हैं, जैसे फल और सब्जियां। इसके बाद शिक्षण के अंत में हम बच्चों को बताएंगे, ये सारी चीज़ें हम एक्सप्लेन करेंगे, इनका हम चार्ट बच्चों को दिखाएंगे और लास्ट में हम कहेंगे कि हमारे शरीर के उचित विकास और स्वास्थ्य के लिए हमें अपने भोजन में सभी चीज़ों को शामिल करना चाहिए। यानी हमने जिन चीज़ों के बारे में ऊपर चर्चा करी उनमें से कुछ ना कुछ हर किसी में से शामिल होना चाहिए। गृह कार्य में हम बच्चों को दे देंगे अपने शरीर के विकास के लिए आप क्या-क्या खाओगे, इसकी एक तालिका बनाओ, तो बच्चे सर्च करके इसको करके लाएंगे। अब हम सेकंड डे फिर से स्टार्ट करेंगे। क्या जो हमने कल पढ़ाया था उस पाठ के अंश की हम पुनरावृत्ति करेंगे और बच्चे गृह कार्य करके लाए हैं या नहीं इसका अवलोकन करेंगे। फिर शिक्षण के दौरान हम बच्चों को आगे चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। बच्चों, भोज्य पदार्थ को हम तीन तरह से खाते हैं। कैसे? एक तो हम कच्चा खाते हैं, दूसरा हम पका कर खाते हैं, और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिन्हें हम दोनों ही तरीके से खाते हैं। तो अब हम एक गतिविधि करा देंगे। वो गतिविधि क्या है? हम कक्षा को तीन समूहों में बांट देंगे और प्रत्येक समूह से किस भोज्य पदार्थ को कैसे खाया जाता है इसकी सूची बनाने को कहेंगे कि ऐसे भोज्य पदार्थों की सूची बनाओ जो कच्चा खाया जाता है। दूसरे ग्रुप को हम कह देंगे ऐसे भोज्य पदार्थ की सूची बनाओ जिसे पकाकर खाते हैं, और तीसरे ग्रुप से हम कहेंगे कि ऐसे भोज्य पदार्थों की सूची बनाओ जिन्हें दोनों ही प्रकार से खाया जा सकता है। तो इस प्रकार आप देखिए बच्चे कैसे नई नई चीज़ों को उसमें लिख कर लाते हैं कि ये चीज़ कच्ची खाई जाती है, ये पका के खाई जाती है और ये दोनों ही तरीके से खाई जाती है। आपको नए नए उदाहरण देखने को मिलेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम बच्चों बनाई गई सूची को देखकर, जो बच्चों ने सूची बनाई है, समस्त कक्षा को एक साथ समझाएंगे। कैसे समझाएंगे कि कुछ चीज़ों को हम कच्चा खा लेते हैं क्योंकि पकाने से उनके पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं। कुछ चीज़ों को हम पकाकर खाते हैं, क्यों? क्योंकि पकाने से चीज़ें मुलायम व पचने में आसान हो जाती हैं और उनका स्वाद भी अच्छा हो जाता है। और इसी प्रकार कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम दोनों ही प्रकार से खा सकते हैं।
शिक्षण के अंत में हम बच्चों से कहेंगे, बच्चों, हमें भोजन को हमेशा ढक कर रखना चाहिए और खाने, खाना खाने से पहले और पकाने से पहले हमें साफ पानी से अपने हाथ अवश्य धोने चाहिए। तो ये हो जाएंगी खाना खाने और पकाने से पहले की सावधानियाँ। और साथ ही हमें अपने भोजन को खूब चबा चबा कर खाना चाहिए। अब हम यहाँ गृह कार्य बच्चों को दे देंगे कि हमें भोजन को ढककर क्यों रखना चाहिए, ये आप घर से लिख कर लाइए। दूसरा, हमें भोजन की आवश्यकता क्यों होती है। आगामी कार्य योजना में, क्योंकि हमारा चैप्टर तो अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, तो हम फिर से वही लिख देंगे कि भोजन को खाने में जीभ व दांतों की उपयोगिता, यानी कि जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है उसके बारे में हम अपनी अगली शिक्षण योजना का निर्माण करेंगे। अब आ जाते हैं हम तृतीय दिवस पे, यानी कि थर्ड डे हम क्या पढ़ाएंगे, हम इसी चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे क्योंकि चैप्टर थोड़ा बड़ा है और एक दिन में बच्चे इसको ग्रास्प नहीं कर पाएंगे। तो फिर हम शिक्षण के आरंभ में तो हम वही करेंगे कि जो अभी तक हमने पाठ पढ़ाया था उसको रिकॉल करेंगे, बच्चों से पूछेंगे उसके बारे में कुछ प्रश्न और पूछेंगे कि बच्चों जो आपको कल गृह कार्य दिया गया था वो आप करके लाए हो या नहीं। फिर शिक्षण के दौरान शिक्षिका एक गतिविधि का आयोजन करेगी थर्ड डे, और वो क्या है, वो तीन गिलास पानी लेगी जिसमें एक में चीनी का घोल होगा, दूसरे में नमक का और तीसरे में नींबू का रस। फिर हम बच्चों को बुलाएंगे और हम बच्चों से उनका स्वाद पूछेंगे। तो बच्चे बताएंगे भाई तीनों का स्वाद कैसा है, तो बच्चे बता देंगे भाई ये मीठा है, ये खट्टा है और ये नमकीन है। अब हम बच्चों से पूछेंगे अच्छा अब ये बताओ तुम्हें कैसे पता चला कि कौन से गिलास में क्या है। तो बच्चे फिर बच्चे बताएंगे कि हमें इसको जीभ से या स्वाद से पता चला या चख कर पता चला, जो भी उनका आंसर हो। तो यहाँ हम बच्चों को बताएंगे कि जो हमें स्वाद का पता चलता है वो हमें जीभ से पता चलता है। जीभ ना केवल स्वाद बताती है बल्कि भोजन को निगलने में भी सहायता करती है। और इसी प्रकार जो हमारे दांत हैं वो भोजन को काटने और चबाने में हमारी मदद करते हैं। भोजन को हमेशा अच्छी तरह चबाकर खाने से हम उसे आसानी से निगल सकते हैं और उसे पचा सकते हैं। साथ ही साथ हम बच्चों को ये भी बताएंगे क्योंकि दांत हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं तो दांतों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए उनकी नियमित सफाई भी बहुत ही आवश्यक है। अब शिक्षण के अंत में हम बच्चों से कहेंगे बच्चों भोजन, अब हम पूरे चैप्टर की समरी यहाँ पर थर्ड डे के शिक्षण के अंत में बच्चों को पूरे चैप्टर की समरी हम समझा देंगे। बच्चों भोजन हमारे शरीर के लिए अति आवश्यक है, हमें संतुलित भोजन ही करना चाहिए, अर्थात ऐसा भोजन जिसमें सभी प्रकार के पोषक तत्वों का मिश्रण हो। इसी प्रकार हमें भोजन को साफ और धुले हाथों से करना चाहिए और उसे निगलने से पहले खूब चबाना चाहिए। तो इस तरह से और भी जो चीज़ें हम इंक्लूड कर सकते हैं, जो भी हमने तीन दिन में पढ़ाई है, वो हम यहाँ समरी बच्चों को समझा देंगे। और फिर उसके बाद हम बच्चों को गृह कार्य देंगे और वो गृह कार्य क्या है कि शरीर को रोगों से बचाने के लिए क्या-क्या खाना चाहिए, ये बच्चे लिख कर लाएंगे अपने घर से। और दूसरा, बच्चों को खाने में जो भी पसंद है वह कैसे बनता है, घर में पता करो और अपनी कॉपी में लिख कर लाओ। तो ये एक उनकी क्रिएटिव राइटिंग भी हो जाएगी। तो इस तरह से ये हमारा भोजन चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट और ये बच्चों को अच्छी तरह से भी समझ में आ जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक कर दें।
धन्यवाद।